चलिए देखते हैं एकदम new chapter set off and carry forward. पहले तो मतलब समझेंगे चैप्टर का, जैसे हर चैप्टर में हम करते हैं, जैसे ही हमें मतलब समझ में आ जाएगा चैप्टर का, फिर इसके अंदर क्या है वो करेंगे। सर ये चैप्टर थ्योरेटिकल है या प्रैक्टिकल है, तो मैं कहूँगा 90% थ्योरी है और 10% पार्ट प्रैक्टिकल है। लेकिन इस चैप्टर से कभी भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता, मैक्सिमम आपका थ्योरेटिकल पोर्शन ही पूछा जाएगा। सर इस चैप्टर को सेक्शन 70 से लेके 80 तक बताया गया है और वो कवर किया गया है। हम एक एक करके पहले समझ लेते हैं। सेट ऑफ का मतलब क्या होता है? बेसिकली सेट ऑफ का मतलब होता है माइनस प्लस करना। सेट ऑफ का मतलब है सर माइनस प्लस करना। कैरी फॉरवर्ड का मतलब आगे ले जाना। सर ये कॉन्सेप्ट आया कहां से, अभी देख लेते हैं। देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में मानते हैं कि मिस्टर राम है, और जो मिस्टर राम है ना, मिस्टर राम ईयर 2022, 2022 के अंदर इसने क्या करा, एक बिजनेस स्टार्ट किया। और सर बिजनेस की बात करें तो बिजनेस किसी भी चीज का हो सकता है। एक बिजनेस स्टार्ट किया और उस बिजनेस से स्टार्टिंग वाले बिजनेस में ज्यादा से ज्यादा आप क्या देखोगे कि लॉस होने की संभावना या फिर प्रॉफिट के लिए तो सोचते भी नहीं है। इसने बिजनेस स्टार्ट किया और बिजनेस के अंदर इसको लॉस हुआ, मान लेते हैं 50,000। अब फिर अगला साल आया, नेक्स्ट ईयर, अगेन इसका बिजनेस चल रहा है अभी भी, इसने सोचा अभी स्टार्टिंग में तो लॉस होगा, क्योंकि जब भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं ना तो कभी भी सोचेगा ना कि अगर लॉस हो गया तो क्या करेंगे, तो वो बिजनेस कर ही नहीं सकता, उसे तो हटा ही दो कि बिजनेस लाइन में है वो। बिजनेस वही व्यक्ति कर सकता है जो पहले सोच ले कि जैसे भी बिजनेस है कैपेसिटी के हिसाब से। मान लो एक छोटा बिजनेस स्टार्ट करते हैं और दो लाख रुपए, तो आप ये मान के चलो इस दो लाख को जब तक मैं जीरो नहीं करूंगा बिजनेस बंद नहीं करूंगा, ये दिमाग में होना चाहिए, तभी आप बिजनेस चला सकते हो। अगर सोचोगे ना दो लाख लगाऊंगा नहीं चला तो ये भी डूब जाएंगे, फिर पैसे निकल जाएंगे, तो कभी नहीं कर सकते सर। बिजनेस के अंदर पहले सबसे पहले आप ये कोशिश करो कि पैसे कैसे हमारे बर्बाद हो, मतलब कि वो इन्वेस्टमेंट खत्म हो जाए तभी हम कर सकते हैं। इसने हार नहीं माना और कंटिन्यू रखा बिजनेस। और सर बिजनेस में इसकी हिम्मत की वजह से अगले साल तीन लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। और बिजनेस की मैं बात करूं ना तो एक्स वाई जेड लिमिटेड है sir, X Y Z limited बनाया इसने। और मैं आपको बता दूं कंपनी में, कंपनी के अंदर कोई स्लैब रेट नहीं होता, इनको सीधा का सीधा तीस परसेंट सरकार को टैक्स देना होता है, चाहे एक रुपए भी कमाए। अगर ये सौ रुपए भी की प्रॉफिट दिखाएगा ना तो तीस रुपए सरकार को देना है, कंपनी का ये रूल होता है। तीस और पच्चीस अलग अलग रेट है, टर्नओवर के ऊपर डिपेंड करता है। दो सौ करोड़ से ऊपर का तीस परसेंट, दो सौ करोड़ से नीचे का आपका पच्चीस, ऐसा रेट है। लेकिन हम अभी उस पर नहीं जाते, हम सीधा देखते हैं तीस परसेंट रेट। मैं एक ही क्लास लूंगा जिसके अंदर सारे रेट कवर कर लूंगा मैं, जिसके कैपिटल गेन के हो चाहे लॉटरी के हो, सबके रेट देख लें। तो अभी मैं जो बता रहा हूं ना, बस आप ये मान के चलिएगा कि हाँ ये रेट है, ठीक है। तो एक रुपए भी कमाएगा तो पैसे देने पड़ेंगे। इस साल जब प्रॉफिट कमाया कितने रुपए का इसने, इस ड्यूरेशन में <clears throat> यहां पे गवर्नमेंट तो सो रही थी, गवर्नमेंट ने देखा भैया मिस्टर राम तुझे लॉस हुआ है, हमें मतलब नहीं है। यहां पे गवर्नमेंट एक्टिव हो गई, गवर्नमेंट ने कहा राम भाई तू मुझे टैक्स दे, और इससे टैक्स का नोटिस भी भेज दिया कि तीन lakh multiply by thirty percent that is ninety thousand rupees आप मुझे टैक्स दो। नोटिस आ गया इसके पास। लॉस के टाइम पे इससे कुछ पूछा ही नहीं गया। जब प्रॉफिट हुआ तो इसके पास नोटिस आ गया कि तुम मुझे इसके ऊपर टैक्स दे दो। अब भाई राम जो है उसे ज्यादा नॉलेज है नहीं बिजनेस का, आ, मतलब कि टैक्स डिपार्टमेंट वगैरह का, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बिजनेसमैन को अपने बिजनेस की नॉलेज होती है, टैक्स वगैरह की नॉलेज नहीं होती, इसलिए तो वो किसी टैक्स कंसल्टेंसी वगैरह को हायर करते हैं।
अब इनको जब इसको बोला गया तो इसने बोला भाई मैं तीन लाख पे तो नहीं दूंगा टैक्स। बोला क्यों, तीन लाख आपके प्रॉफिट है? बोला भैया तुम तो बहुत तेज निकले, जब प्रॉफिट हुआ तो तुम आ गए, लॉस में तो तुम नहीं आए। इसने कहा लॉस के अंदर मेरा क्या रहेगा फिर, लॉस में तो आपने मेरा कोई हेल्प ही नहीं किया, इसका मतलब सर। उसके बाद गवर्नमेंट ने बोला अच्छा तुम्हारा पीछे का लॉस भी था क्या? बोला हाँ लॉस था मेरा पीछे का। बोला दिखाओ डिटेल। बोला पचास हजार का लॉस था पिछला, P and L balance sheet दिखाया। बोला चलो एक काम करते हैं, तुम्हें टेंशन मत लो, हम जो लॉस जो आपका पिछला था ना पचास हजार, इस पचास हजार को हम माइनस कर देते हैं और आपका बचा कितना सर, ढाई लाख रुपए। इस ढाई लाख पे तो देना ही पड़ेगा टैक्स। बोला अच्छा इस ढाई लाख पे देना पड़ेगा, यानी तीस परसेंट इसके ऊपर अगर आप माइनस करते हो तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड टैक्स देना होगा। राम ने कहा सर ओके, मैं टैक्स देने के लिए एग्री हूं। तो ये वाला लॉस हमने अगले साल इस्तेमाल कर लिया। तो जो लॉस हम अगले साल इस्तेमाल करेंगे यानी लेके जा रहे हैं, दैट इज कैरी फॉरवर्ड। इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है कैरी फॉरवर्ड। जब एक साल का लॉस होता है वो अगले साल प्रॉफिट में से एडजस्ट किया जा सकता है। और इसमें से जब हमने ये एडजस्ट कर दिया ना, माइनस कर दिया, दैट इज set off. तो पहले समझिए कैरी फॉरवर्ड का मतलब क्या है और सेट ऑफ। सेट ऑफ का मतलब पुराना कोई लॉस है उससे हमने माइनस कर दिया। समस्या ये आती है यहाँ पे, सर इसका तो बिजनेस था, बिजनेस से माइनस कर दिया, लेकिन जरूरी नहीं है कि राम सिर्फ बिजनेस करे, राम जॉब भी कर सकता है, बिजनेस भी कर सकता है, घर से भी किराया आ सकता है, मतलब मल्टीपल जगह से इसके पास पैसे आ सकते हैं, मल्टीपल जगह से इसके पास पैसे आ सकता है। तो जब मल्टीपल जगह से इस पे पैसे आ सकता है तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा सर? ऐसे सिचुएशन में इसका जब मल्टीपल जगह से आ, मैं कह रहा हूं कि आ, पैसे आ सकता है, तो अब गवर्नमेंट कंफ्यूज हुआ, गवर्नमेंट ने रूल बनाए कि भैया इस वाले से अगर सैलरी वाले को सैलरी वाले से करेंगे हम और हाउस प्रॉपर्टी को हाउस प्रॉपर्टी से, तो क्या रूल है इसके ऊपर? तो basically set off and carry forward में आपको रूल सिखाया जाता है और नथिंग, ये चैप्टर सिर्फ बताता है रूल। क्या सर मेरे इस साल सैलरी है और अगले साल मेरा लॉस हो गया बिजनेस से, और या फिर पिछले साल का मेरा बिजनेस का लॉस पड़ा हुआ है, तो क्या इस सैलरी में से हम माइनस कर सकते हैं नहीं कर सकते? जैसे फॉर एग्जांपल मैं तीसरे साल चले जाता हूं, अगर सपोज करो तीसरे साल की बात करें तो इसका सैलरी था पांच लाख रुपए, तो सैलरी में कभी लॉस हो ही नहीं सकता। नौकरी करोगे तो ऐसे थोड़ी मालिक बोलेगा ला पैसे दे, वहां से तो आप लेके जाओगे या जीरो होगा या तो नहीं। और इस साल इसके बिजनेस में क्या हुआ, ध्यान नहीं दिया इसने बिजनेस में, सर बिजनेस में दो लाख का लॉस हो गया, ये गया भाई गवर्नमेंट को जाते हैं और तीन लाख रुपए गवर्नमेंट को बोलते हैं ले भाई टैक्स ले ले तू, और तीन लाख पे तीस परसेंट मान लेते हैं, नब्बे हजार देने गया। गवर्नमेंट बोला नहीं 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 ये नहीं चलेगा भाई, तुम्हारा इनकम तो सैलरी से है और नुकसान बिजनेस से है, तो इन दोनों को माइनस करने नहीं देगा।
ये रूल बनाया गया। तो ऐसे किस किस चीज पे कैसे रूल होंगे वो रूल इस चैप्टर में सीखेंगे। तो पहले तो चैप्टर का बैकग्राउंड पता चलना चाहिए, सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड थ्योरी के बेस पे रहेगा। तो हम सबसे पहले ये समझ में आ गया सेट ऑफ माइनस प्लस करना और कैरी फॉरवर्ड मतलब जो लॉस आगे ले जाएंगे। अब इसकी भी लिमिट दी गई, ऐसा नहीं है कि ये लाइफ टाइम तक आगे ले जाओगे, आपका आठ साल छह साल मतलब चार साल, हर चीज का अनलिमिटेड, हर चीज का अलग अलग है। तो हम सारे रूल इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करेंगे। इसी में हमने बोला सेवेंटी से स्टार्ट करेंगे, तो सबसे पहले हम करते हैं सेक्शन सेवेंटी, और इससे पहले कुछ बातें हमें पता होना चाहिए। अगर मैं कहूं कि heads of income, head of या हेड ऑफ इनकम, अगर मैं आपसे पूछता हूं हेड्स ऑफ इनकम कितने हैं बताइए, पांच। तो सर हेड्स ऑफ इनकम आपने बता दिया सही जवाब पांच। और अगर मैं पूछूं सोर्स ऑफ इनकम कितने हैं, तो source of income, source of income unlimited. अब देखिए समझिए, क्योंकि कंफ्यूजन मत, क्योंकि किताब के अंदर ना मैं लैंग्वेज जो देख रहा हूं और जो गिवन है किताब के अंदर, उस लैंग्वेज से मैं बिल्कुल भी मतलब कि मुझे लगता है बच्चों को इससे आसान तरीके से बताते हैं ना तो जल्दी समझ जाते हैं। वो इस तरीके से घुमा के उन्होंने बोला हुआ है कि उसको समझने समझने में टाइम लगेगा, और जब बच्चे को समझ में आ जाता है, कई चीजें ऐसी होती है कि अरे इतना क्यों घुमा फिरा के बोला, सीधा बोल देता हमें पता चल जाता। तो मैं सीधे तरीके से लेके चल रहा हूँ, फिर बुक की लैंग्वेज आपको सीधा समझ में आ जाएगा जो बच्चे बुक पढ़ते हैं। हेड्स ऑफ इनकम पांच की बात करूं तो सबसे पहला इनकम होता है सैलरी, फिर दूसरा होता है हमारा, तीसरा, ऊपर नीचे हो जाए कोई बात नहीं है, पीजीबीपी, पांचवा अदर सोर्स। तो ये पांच हेड है। अब सोर्स का मतलब क्या है सर? अब मैं बात करता हूं source of income. Sir income कहां कहां से कमाया जा सकता है? सोर्स, सोर्स ऑफ इनकम की मैं बात करूं तो मैं एक हेड ले लेता हूं, इसमें से कोई भी एक हेड ले लेता हूं। सर हेड ले लिया मैंने बिजनेस, कौन सा हेड ले लिया मैंने? बिजनेस। अब देखना बिजनेस के अंदर कितने सारे पार्ट आ सकते हैं सर। अब बिजनेस में कितने तरीके के बिजनेस होते हैं पता है? मेरा कोचिंग का बिजनेस है यानी एजुकेशन, मान लेते हैं मेरा स्टॉक मार्केट शेयर मार्केट का है, मान लेते हैं मेरा क्लॉथ का है, मान लेते हैं मेरा बुक्स का है, मान लेते हैं मेरा स्टील का है। तो सर देख रहे हो, और इसके अलावा बस इतने ही हो सकते हैं, और भी हो सकते हैं सर, बहुत सारे हो सकते हैं। आप टाटा के बिजनेस सुनोगे ना तो आप चक्कर आ जाएंगे आपको। टाटा का कर रहा है बिजनेसमैन है टाटा, कहीं जॉब करता है टाटा? नहीं करता। टाटा का नमक से लेके चाय, पता नहीं क्या क्या, कार, सॉफ्टवेयर, बहुत सारे सीमेंट, बहुत सारी चीजें उसके। तो that is क्या है वो, हेड्स ऑफ इनकम नहीं है, सोर्स ऑफ इनकम। हेड तो एक ही है उसका, बिजनेस का हेड क्या है उसका। तो सोर्स ऑफ इनकम कितने हो सकते हैं? ऐसे हाउस प्रॉपर्टी में मैं बात करूं तो मेरे पास पांच मकान है, तो मेरे पास कितने सोर्स ऑफ इनकम हो गए? पांच हो गए। लेकिन हेड्स कितने माने जाएंगे? तो अगर हेड पूछा जाए तो क्या होगा हमारा? पांच। सोर्स पूछा जाए तो सर कोई लिमिट ही नहीं है। पहले ये डिफरेंस क्लियर है आपको कि सोर्स। अब हमारी दिक्कत ये है कि जो मेजर है कि मान लेते हैं एजुकेशन का बिजनेस किया और मैंने किया किसका, शेयर मार्केट का। आपको पता है शेयर मार्केट में मेरा पचास हजार रुपए का नुकसान हो गया और मेरा एजुकेशन का बिजनेस है वहां एक लाख का फायदा हुआ। तो ऐसे सिचुएशन में जो मुझे टैक्स पे करना होगा ना, वो पचास में से माइनस कर देंगे, इसमें से पचास पे करना, यानी आपस में ये दोनों माइनस हो गए। क्या एक हेड और दूसरे हेड से माइनस हुआ? एक ही हेड के अंदर हमने कुछ कर दिया माइनस प्लस, एक ही हेड के अंदर। तो ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है आपका इंट्रा हेड। इंट्रा हेड, ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है आपका इंट्रा हेड। अब देखो यहाँ पे मेरा हाउस प्रॉपर्टी से पांच लाख रुपए का मेरा लॉस है और मान लेते हैं क्या, मैं एक एग्जम्पशन ले रहा हूं, पांच लाख रुपए का लॉस है और मान लेते हैं मेरा सैलरी से दो लाख रुपए का प्रॉफिट है और बिजनेस से मान लेते हैं छह लाख रुपए का प्रॉफिट है। तो सरकार अलाउड करती है कि आप ऐसा करो, आ, तीन लाख तीन लाख, तो तीन लाख रुपए के ऊपर आप क्या दे दो, टैक्स दे दो। सरकार अलाउड करती है कि कितने पे टैक्स दे दो आप, तीन लाख पे। क्या इन दोनों में आपको डिफरेंस नजर आ रहा है कुछ? सर क्या इन दोनों में डिफरेंस नजर आ रहा है? जो मैंने कैलकुलेशन किया है, बात तो एक ही है मुद्दे की, लेकिन डिफरेंस क्या है मैं अभी बताता हूं आपको। थोड़ा इसको इधर कर देते हैं साइड में तो डिफरेंस नजर आएगा। लाइन भी खींच देते हैं आपके लिए। चलिए सर डिफरेंस क्या है, यहां पे माइनस प्लस यहां भी हुआ और यहां भी माइनस प्लस हुआ है। आप ध्यान से देखें तो माइनस प्लस यहां भी हुआ और यहां भी हुआ है। फर्क है ये है कि यहां पे सेम हेड के अंदर माइनस प्लस हुआ है और यहां पे हेड बदल दिया गया। समझ रहे हो डिफरेंस? यहां पे क्या कर दिया गया, हेड बदल दिया गया। तो जो इस तरीके का काम करेंगे ना उसे बोलेंगे inter head set off. Inter head इसको बोला जाएगा sir inter head set off. तो सबसे पहले आपको ये वर्ड क्लियर है क्या? आपका इंट्रा हेड set off और inter head set off. Intra head में क्या होता है? सेम के अंदर ही हमारा माइनस प्लस कर दिया जाता है, और इंटर हेड में क्या होता है? हेड बदल जाता है। तो पता है एग्जाम के अंदर जो आपका थ्योरी लिखना है ना, थ्योरी में कहा जाएगा व्हेन हमारा कोई भी लॉस set off हो जाता है दूसरे आपका दूसरे सोर्स ऑफ इनकम से, जब भी मैंने किसी लॉस को set off किया दूसरे सोर्स ऑफ इनकम से, तो बताओ ये कौन से वाली बात कर रहा हूं। अब मैंने कहा जब कोई लॉस set off करूं दूसरे हेड ऑफ इनकम से, इंटर, तो लैंग्वेज समझना होगा बस, आपकी किताब में जैसे लिखा होगा वो समझ जाएंगे हम, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत कोई परेशानी
भैया आपने अभी पीछे बताया था कि
नहीं? वो सिर्फ सैलरी, अभी बताऊं ना रूल, मैंने अभी आपने जैसे बच्चों को मैंने दिखाया था कि भैया सैलरी और बिजनेस से नहीं हो सकता, तो रूल ये कहता है सैलरी और बिजनेस माइनस नहीं हो सकता, सैलरी और एचपी माइनस हो सकता है। तो यही तो रूल सीखेंगे इस चैप्टर के अंदर। 77 है, 70 है, 71, तो पूरी सीरीज सीखेंगे। तो जो चीजें मैंने पहले बताया कि ये चीजें हो सकता है, अब मैं बोलूंगा कैपिटल गेन किसी से माइनस नहीं हो सकता, फिर बोलेगा सर ये तो कंफ्यूजन हो रही है। तो ये सारी चीजें सिखाई जाएगी, हर एक हेड किससे हो सकता है और किससे नहीं हो सकता। इनफैक्ट बिजनेस की इनकम भी बिजनेस से set off कई बार नहीं होता स्पेसिफाइड अगर बिजनेस हो तो, जो कि 35 एडी के अंदर हो। तो मैं सारे रूल सिखाऊंगा। तो पहले तो आप देखो जितना मैं बता रहा हूं उतना, यहां तक की क्लास के अंदर हमें सर ये समझ में आ गया कि इंट्रा हेड का मतलब उसी से होगा और इंटर हेड का मतलब हेड क्या होगा, बदल जाएगा। सेक्शन 70 से स्टार्ट करते हैं हम सर। सेक्शन 70 सर, सेक्शन 70 क्या कहता है हमारे income tax का? सेक्शन 70 आज लिखा हुआ लेके नहीं आए, बट कोई बात नहीं, लिख देंगे। ये हमें सेक्शन 70 सिखाता है intra head, intra head set off. Sir section 70 क्या सिखाता है? Intra head set off. अब इंट्रा हेड set off का मतलब, फॉर एग्जांपल हमारा बिजनेस है सर, एक बिजनेस हमारा स्टील का है, स्टील के बिजनेस से प्रॉफिट कमाया पाँच लाख, क्लॉथ के बिजनेस से प्रॉफिट हमारा नहीं हुआ, लॉस हो गया तीन लाख, दैट इज हम टैक्स दे देंगे किस पे, दो लाख पे। पहला एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल लेता जाऊँगा आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल, स्टील के बिजनेस है उससे प्रॉफिट हुआ पाँच लाख और क्लॉथ से हमारा लॉस हुआ छह लाख। नाउ एक लाख रुपए का लॉस है, इसे हम कर देंगे कैरी फॉरवर्ड, कैरी फॉरवर्ड यानी ये आगे चला जाएगा। पहले तो यहाँ तक देखिए सर, ऐसा भी हो सकता है। एग्जाम्पल नंबर थ्री, मेरे क्लॉथ के बिजनेस से लॉस है चार हजार या चालीस हजार और मेरा स्टील के बिजनेस से हमारा लॉस है पचास हजार। देन अब क्या होगा, नब्बे हजार क्या हो जाएगा, कैरी, कैरी फॉरवर्ड, नब्बे हजार क्या हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। पहले हम सीख रहे हैं inter head, sorry intra head set off, ठीक है ना। यानी सर अब यहाँ पे आप देखोगे एग्जाम्पल में कि मेरा एक ही बिजनेस है और बिजनेस से बिजनेस को set off करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। बिजनेस से बिजनेस set off करने के बाद, इसके बाद मैं इसके रूल बताऊँगा, पहले तो हम सीख लेते हैं एक दो एग्जाम्पल से, ठीक है ना। इसके बाद अगला एग्जाम्पल देखते हैं, यहीं ले लेते हैं ताकि कंपैरिजन में मुझे ज्यादा आसानी हो। अगला है सेक्शन 71, that is inter head set off, that is inter head set off. Sir क्या होगा इंटर हेड set off? जैसे मैंने बोला मेरा बिजनेस है और क्लॉथ का बिजनेस है, इससे चार लाख रुपए का लॉस और हाउस प्रॉपर्टी से मेरा इनकम है छह लाख का। नाउ मुझे टैक्स देना होगा, टैक्स देना होगा मुझे दो लाख। देखिए मैं इंटर हेड में उसी को अभी लूँगा जो कि इंटर हेड सेटअप हो सकता है, उसी का एग्जांपल लूँगा। रूल तो हम देखेंगे, पहले हम एक बार समझ जाएँ अच्छे से इंटर और इंट्रा क्या है और इसके रूल क्या है। Example number two, sorry one, Sir example number two, मेरा बिजनेस से लॉस है फोर्टी थाउजेंड और बिजनेस से लॉस के बाद दूसरा बिजनेस है हमारा बिजनेस टू, जहां से प्रॉफिट है हमारा फिफ्टी थाउजेंड और एच पी वन से मेरा प्रॉफिट है एटी थाउजेंड और एच पी टू से मेरा लॉस है चार लाख रुपए। अब यहां पे क्या होगा, अल्टीमेटली एचपी से जो लॉस माना जाएगा, कितना माना जाएगा एचपी से लॉस? पहले तो हम बिजनेस से प्रॉफिट निकाल लेते हैं। चलिए बिजनेस से प्रॉफिट, ये बिजनेस से क्या करा था मैंने, लॉस करा था, प्रॉफिट, ये ये भी प्रॉफिट, ये भी प्रॉफिट, नहीं ये लॉस है, ये प्रॉफिट है, तो कितने आ गए दस हजार प्रॉफिट। यहां पे प्रॉफिट और ये क्या है, तो तीन बीस, अल्टीमेटली हमारा तीन दस का लॉस होगा और ये कैरी फॉरवर्ड, सी एफ लिख रहा हूं मैं, कैरी फॉरवर्ड, ठीक है। तो सर जो इंट्रा हेड और इंटर हेड समझ में आ गया। रूल क्या कहता है, पहला रूल, रूल कहता है सर पहले आप नंबर वन पे करेंगे intra head set off, number दो पे आप आएंगे इंटर हेड set off, अगर इफ बैलेंस बचा then carry forward, then carry forward. पहला रूल, पहला रूल यही कहता है कि सर सबसे पहले इंट्रा हेड set off, फिर आपका इंटर हेड set off, कुछ बचा तो कैरी फॉरवर्ड। एग्जाम्पल, मेरा स्टील बिजनेस से प्रॉफिट चार लाख, क्लॉथ बिजनेस से लॉस तीन लाख, और मेरा हाउस प्रॉपर्टी से, हाउस प्रॉपर्टी से प्रॉफिट, हाउस प्रॉपर्टी से प्रॉफिट तीन लाख, या फिर हम एग्जांपल थोड़ा चेंज कर दें, हाउस प्रॉपर्टी से एक लाख प्रॉफिट, ठीक है। इसके आंसर दो ऑप्शन हो सकते हैं, दो ऑप्शन हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर वन, आप जो कर सकते हो सॉल्यूशन, वैसे एक गलती होगा जो मैं करूँगा। ऑप्शन नंबर वन ऐसा करते हैं, इसको इसको सेट ऑफ कर देते हैं, तो अगर इन दोनों को आपस में माइनस कर देंगे हम तो बचेगा दो लाख बचेगा, और दो लाख यहाँ से सेट ऑफ कर देते हैं। यानी मैंने क्या करा, लॉस बिजनेस तीन लाख और इसको माइनस कर दिया किससे, एचपी के प्रॉफिट से एक लाख, तो अल्टीमेटली दो लाख रुपए का क्या आया, लॉस। इसके बाद थोड़ा ऊपर करते हैं इसको, इसके बाद हमारा बिजनेस फिर से बिजनेस प्रॉफिट भी है ना, एक और बचा हुआ, कितने का, चार लाख, बचा कितना, हाँ चार लाख, ये नेगेटिव है, बचा कितना, दो लाख का ये प्रॉफिट। तो इसके ऊपर हमें सरकार को क्या देना है, टैक्स देना। एक और ऑप्शन देखिए, देखिए कुछ चैप्टर है, बस आप साइलेंट होके ध्यान से सुनते जाइए, सब समझ में आ जाएगा, कुछ नहीं रहता रखा है इसमें। दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है जो आप लेंगे, हो नहीं सकता जो आप ले लेते हैं कई बार, उसकी बात कर रहा हूं। मैंने कहा बिजनेस प्रॉफिट कितने, चार लाख। अब बिजनेस लॉस दो लाख, बिजनेस लॉस दो लाख। अब यहाँ कितने बच गए, दो लाख। क्या बचा, दो लाख ये। अब इसके बाद हमारा हाउस प्रॉपर्टी, मेरा यहाँ गलत कर दिया क्या मैंने, ये तीन लाख है ना, ये गलत, अभी क्योंकि आंसर तो सेम ही आना चाहिए। ये आ गया एक लाख। एचपी प्रॉफिट एक लाख, यानी टोटल टैक्स देना है हमें दो लाख। हालाँकि आप जब देखोगे ना इसको तो फर्क क्या पड़ता है, सरकार के पास यहाँ भी कितने रुपए का टैक्स जा रहा है, दो लाख। आपके पास दोनों ऑप्शन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देखेंगे तो सरकार के पास टैक्स जा रहा है सर दो लाख रुपए का, और यहाँ पे भी देखेंगे तो सरकार के पास कितने का टैक्स जा रहा है सर, दो लाख का। लेकिन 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 आप अगर ध्यान से देखें तो गवर्नमेंट रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले आप इंट्रा हेड लीजिए, है ना, यानी पहले आप सेम हेड को ढूंढ लीजिए, अगर नहीं मिला तो फिर दूसरे पे जाइए आप। अगर इस तरीके से नहीं चलेंगे तो आप गलत कर रहे हैं। यानी देखा जाए तो इसने सबसे पहले अपने आप को नहीं देखा, ये दूसरे हेड में घुस के पहले सेटअप कर लिया, जबकि इसको प्रायोरिटी बेस पे किस पे करना चाहिए था, यानी सर ये वाला और ये वाला सबसे पहले बिजनेस और बिजनेस आपस में मिल गए, उसके बाद फिर एचपी को लेके आए, तो ये वाला क्या है, पहले ये चीज आप ऑब्जर्व करिए, सिंपल सा देखिए करना क्या है, आपको एक्चुअल पता होना चाहिए, फिर तो लास्ट में बस एक चार्ट बना रखा है उसके अंदर बताना है ये यहाँ तक सेटअप करना है, ये यहाँ तक सेटअप करना है, उसके रूल बताने और कुछ ज्यादा है नहीं। पहले ये समझ में आया? यानी सर हम करंट और ये सारे जो मैंने बातें बताई ना आपको अभी, पहले यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए एक एग्जाम्पल और हो जाए, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, एग्जाम्पल टू। एग्जाम्पल टू, एचपी से प्रॉफिट चार लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख। ऐसा क्यों नहीं होगा मैं अभी आपको बताऊँगा। बिजनेस से लॉस जो ब्रैकेट कर रहा हूँ ना, समझ जाइएगा वो लॉस है, मैं लिख नहीं पाया यहाँ पे तो लॉस है। और एचपी टू से प्रॉफिट या लॉस एक लाख, ठीक है सर। यहाँ पे बताइए क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए? आंसर तो पता है सर एक लाख आएगा, लेकिन सबसे पहले जब हम करेंगे तो क्या करें, पहले हम लॉस उसका देखेंगे सेम हेड वाले का, तो हम सॉल्यूशन जो होना चाहिए इसका एच पी वन से प्रॉफिट और सबसे पहले एच पी टू से लॉस आएगा एक लाख पहले, अब बचा कितना, तीन लाख। अब यहाँ से हम लेंगे बिजनेस, बिजनेस एक लाख का लॉस, तो बचा कितना, दो लाख। दो लाख पे क्या जाएगा, दो ही बचेगा ना, या गलत कर दिया, कहाँ दो आना था, अच्छा बिजनेस का लॉस दो लाख, तो कितने बचे, एक लाख। आप मुझे बताइए अगर मैं ऐसा कर दूँ, आप मुझे बताइएगा अगर मैं ऐसा करूं सर कैसा करोगे? जैसे मैंने करा एचपी, एचपी से प्रॉफिट चार लाख लेस बिजनेस से लॉस बचे दो लाख और फिर एचपी टू से बचा एक लाख। तो क्या दोनों सही है? दूसरे वाला जो मैंने किया ये वाला ये गलत है, क्योंकि इसके अंदर आपने रूल को क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले इंट्रा फिर ये वाला सर गलत हो गया, और यहां पे इसी तरीके से ये वाला गलत हो गया। यहां तक समझ में आया? एक स्टेप और आगे चलते हैं। चलिए, इसने कहा स्टेप नंबर वन रूल के according sir step number one first क्या करना है, इंट्रा हेड, नंबर टू फिर करना है हमें inter head, number three balance अगर बचा तो कैरी फॉरवर्ड। इस रूल के अंदर लॉ मेकर ने लिखा ये वाला काम सिर्फ करंट ईयर में कर सकते हो। सर समझा नहीं करंट ईयर में, इसका मतलब once loss carry forward can not be set off from other head. Law maker ने ये वर्ड लिख दिया। सर इसका मतलब एक एग्जांपल देखिए, सब कुछ समझ में आएगा। मैं बात कर रहा हूं दो हज़ार बीस की लॉकडाउन की ड्यूरेशन की। लॉकडाउन में तो पता ही है बिजनेस का हाल बहुत खराब था। हाउस प्रॉपर्टी से कहाँ इनकम, सारे भाग गए थे किराएदार, तो एक लाख रुपए का लॉस। बिजनेस थोड़ा बहुत चला, वैसे चल नहीं रहा था, बस सब्जी का काम चल रहा था उस टाइम, तो बिजनेस से चार लाख का, और इसके बाद बिजनेस के अंदर एक और बिजनेस था मेरा, ये प्रॉफिट है चार लाख का, ये मास्क बना रहा था मैं, तो बस उस टाइम मास्क बनाने का बिजनेस चल रहा था। एक और बिजनेस है जहां से छह लाख रुपए का लॉस हो गया। ये कहानी है हमारा दो हज़ार बीस की। दो हज़ार बीस का सॉल्यूशन मैं पता है कैसे करूंगा। सबसे पहले इंट्रा फिर इंटर दो हज़ार बीस में। तो सबसे पहले भाई बिजनेस दो है तो पहले बिजनेस ले लेते, बिजनेस चार लाख और फिर बिजनेस जो लॉस वाला बिजनेस है छह लाख। इसको नंबर वन दे देते हैं, नंबर वन नंबर टू, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। बचे कितने? दो लाख का लॉस। अब आ जाते हैं एचपी पे, house property. Sir house property में एक लाख का लॉस, तो लॉस लॉस जोड़ के तीन लाख नहीं होना। देखो लॉस प्रॉफिट तो आपका हो सकता है, लेकिन एक बात ये भी याद रखना, लॉस लॉस जोड़ के तीन लाख। तो सर ये हुआ यूं, या एक काम करते हैं ना, एचपी से लॉस ना करके हम प्रॉफिट कर देते हैं, थोड़ा अच्छा सा एग्जाम्पल बन जाएगा हमारा, ठीक है। ये तो अपने हाथ में हमारे, एक लाख का प्रॉफिट कर दिया, ठीक है, एक लाख रुपए का मैं कहूंगा लॉस किससे हुआ ये,
बिजनेस से।
और कैरी फॉरवर्ड कर दिया एक लाख। ये कहानी थी।
ये ऐसा सर बिजनेस से ही
हाँ नहीं अभी सारे रूल देखेंगे, अभी बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप करने दो बस, फिर एक बार रूल चार्ट में समझा देंगे, बात ही खत्म है। चलिए दो हज़ार इक्कीस में पहुंचे, एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, बिजनेस से बिजनेस टू से लॉस, या दो ही बिजनेस रखते हैं, ज्यादा नहीं कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, अब धीरे धीरे करेंगे कॉम्प्लिकेटेड। ये कहानी है इस बार की। अब सर पिछला लॉस भी आगे set off होना चाहिए, रूल तो यही सीखा है हमने। आंसर आंसर सर एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, प्रॉफिट बचा एक लाख। अब एक लाख का प्रॉफिट बचा, पिछला लॉस भी है हमारा एक लाख का, तो अगर मैं चाहूं कि मैं यहां से लेस कर दूं लास्ट ईयर बिजनेस लॉस एक लाख और सरकार को इस बार मैं नहीं चल सकता, सिर्फ एचपी बिजनेस यानी इंट्रा हेड में जंप मारने का परमिशन सिर्फ करंट ईयर के प्रॉफिट लॉस में है। यानी सर यहां पे जो आंसर आएगा आपका, इसके अंदर आपको एक लाख रुपए पे तो टैक्स देना होगा, और ये लॉस, क्योंकि अगर यहां पे बिजनेस प्रॉफिट होता है ना, क्योंकि ये वाला जो प्रॉफिट है किसका है और लॉस किसका है पिछले साल का, ये दोनों आपस में सेट ऑफ नहीं हो सकते। लेकिन अगर ये, अभी मैं दूसरे एग्जांपल में ले लूंगा, अगर बिजनेस का होता तो हो जाता। तो सर हमारा फिर से अगेन लॉस हो गया, कैरी फॉरवर्ड कितने का, एक लाख। समझ में आ रहा है यहां तक? चलिए सर दो हज़ार बाईस में आ गए। सर एचपी से, एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस तीन लाख और बिजनेस से प्रॉफिट छह लाख। ये लॉस है और ये प्रॉफिट है। आंसर छह लाख रुपए आंसर। सर यहां क्या करेंगे सर? सबसे पहले बिजनेस बिजनेस है, बिजनेस बदल देते हैं थोड़ा सा, नहीं चलिए छह लाख रहने दीजिए, कुछ बच्चों ने जीरो बोला तो फिर इसलिए मैं रुक गया। सर बिजनेस से प्रॉफिट लेस कर देंगे, लॉस बिजनेस से कितने, स्टिल प्रॉफिट कितने का, तीन लाख रुपए का प्रॉफिट है। और अब इसमें से हम माइनस करेंगे सर लास्ट ईयर, मैं लास्ट ईयर लिख रहा हूं, वैसे कैरी फॉरवर्ड होता है, कैरी फॉरवर्ड पुराने वाला वो भी माइनस करेंगे। अब प्रॉफिट आ गया, और सर एचपी से प्रॉफिट कितने, तीन लाख। और ये क्या हुआ, तीन लाख। सर अब पाँच लाख पे आपको टैक्स देना होगा। चलिए सर और एग्जांपल देखते हैं। मैं इसको इधर ले जा रहा हूँ, चिंता मत करना मुझे क्योंकि कैरी करना है। अब आगे सर 2023 में, सर 2023 आ गया या 23 नीचे करें, चलिए 2023 यहाँ करते हैं या इधर ही कर लेते हैं। 2023 सर एचपी से लॉस चालीस हजार। मैं ना 2021 में थोड़ा चेंज कर दूं ताकि मेरा आगे कैरी फॉरवर्ड अच्छे से बन जाए। 21 में मैं पता है क्या चेंज करना चाहता हूं, 21 में मैं चेंज कर सक-, करना चाहता हूं, प्रॉफिट मेरा जो 6 लाख नहीं है, प्रॉफिट को मैं करना चाहता हूं मैं साढ़े तीन लाख। ये 21 में बात कर रहा हूं मैं। अच्छा ये 22 है, हाँ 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 ये 22 है सर। ये कितना है, 2.5 लाख, 3.5 कर देते हैं, 3.5 लाख। तो सर आंसर में बदलाव क्या होगा, ये भी सर 3.5 हो जाएगा। यहाँ पे प्रॉफिट कितने बचेंगे, पचास हजार। लॉस कितने का है, 1 लाख, तो अब इससे सेट ऑफ हो नहीं सकता ये सर, 1 लाख इससे सेट ऑफ होगा नहीं, और एचपी से इसको राइट ही नहीं है सेट ऑफ करने का, ठीक है ना। पचास हजार बचा तो एचपी से तो इसको राइट ही नहीं है सेट ऑफ करने का, समझ रहे हो। यहाँ पे दो ऑप्शन हो सकते हैं, मैं पहले अभी एक करा दूं आपको, फिर दूसरा भी एस्पेक्ट इसका इधर मैं करके दिखाऊंगा क्या हो सकता था। पहले जितना आपको समझ में आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं। चलिए सर यहाँ पे हम सिर्फ माइनस कितना करें, पचास हजार, ये हो गया जीरो। और सर इससे इनकम कितना था, 3 लाख, टैक्स किस पे दे देंगे सर, 3 लाख में। मैं समझा रहा हूं, अभी मैं इसको एस्पेक्ट को लेके आऊंगा। टैक्स प्लानिंग के पर्पज से पहले हमने कौन सा सेट ऑफ किया, इंट्रा, फिर किस पे जाना था हमें, इंटर। यहाँ पे जा नहीं सकते क्योंकि हमारा पुराना लॉस है कैरी फॉरवर्ड। लॉ कहता है सेम हेड होना तो वहां पे आपका इंट्रा और इंटर वाला कॉन्सेप्ट नहीं चलेगा। सेम हेड हो तो पुराना पहले कर लीजिए या अभी वाला कर लीजिए। तो यहां टैक्स प्लानिंग के पर्पज से कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। इसका एक और आंसर हो सकता है अगर टैक्स प्लानिंग का हो तो क्या आंसर हो सकता है सर? हो सकता है पहले मैं ले लूं बिजनेस, प्रॉफिट। सर कितने का बिजनेस प्रॉफिट? साढ़े तीन, थ्री पॉइंट फाइव लाख। माइनस कर दूं पहले कैरी फॉरवर्ड लॉस, कितने का? एक लाख, बचा कितना? टू पॉइंट फाइव लाख। अब मैं माइनस करूं business, that is business loss, कितने? तीन लाख। अब कितना बचा? अब ये पचास हजार कौन सा लॉस है? इसी साल का लॉस या पिछले साल का? इसी साल का। अब इसी साल का लॉस है और एचपी का प्रॉफिट भी इसी साल का एक लाख का, कितने का था? तीन लाख का। नाउ टू पॉइंट फाइव लाख के आप टैक्स दोगे। मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, यानी ये वाला देखा जाए तो एक तरीके से गलत हो जाएगा। समझ में आ रहा है? यानी सर मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर पीछे से लॉस आ रहा है ना करंट ईयर में, सबसे पहले उस लॉस को एब्जॉर्ब करिए सेम हेड में से, ताकि कोई दूसरा हेड का इनकम हो तो वहां पे एब्जॉर्ब हो जाए। जो, जो, जो यहाँ है दोनों, यहाँ पे आपको तीन का टैक्स देना है और ये लॉस जो था यहाँ पे इस वाले अगर ऐसे करेंगे ना तो इसके अंदर कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आपका लॉस कितने का सर, और लॉस की उम्र होती है कि इतने साल के बाद ये लॉस गवर्नमेंट आपको देगा ही नहीं माइनस करने के लिए, ठीक है। जैसे नॉर्मली आठ साल होता है ज्यादा मैक्सिमम, तो आठ साल के बाद कर ही नहीं सकते, कुछ केस में चार भी है। तो आप देखिए तो ये वाला जो ऑप्शन हमने किया है ना, इसको थोड़ा चेंज करके मैंने बोला मैं आगे जा रहा हूँ थोड़ा चेंज करके, तो ये वाला ऑप्शन क्या माना जाएगा? तो इस दोनों एग्जाम्पल को करने के बाद आपको क्या समझ में आया कि जब कभी भी बिजनेस इनकम होगा तो पहले हम कर देंगे प्रीवियस ईयर का लॉस, ताकि हमारा करंट ईयर का जब लॉस बचे ना तो दूसरे हेड से क्या कर पाए हम, set off कर पाए हम। इसलिए तो मैं इस वाले को क्या बोलूं सर, ये वाला हमारा क्या हो गया एक तरीके से गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया। करेक्ट कौन सा माना जाएगा? क्या अब यहाँ पे कोई लॉस कैरी फॉरवर्ड करने वाला है? नहीं है सर। चलिए आ जाइए दो हज़ार तेईस में, फिर से एचपी से प्रॉफिट एक लाख, बिजनेस से बिजनेस से बिजनेस से चार लाख, ये लॉस है सर, ये ये सिचुएशन है। अब क्या होगा बताते हैं, इसका आंसर देखिए।
सबसे पहले inter head sir HP profit एक लाख और सर एचपी टू से वन से, वन से लॉस कितने का, यानी यहाँ बच गए तीन लाख। अब बिजनेस से सर यहाँ भी लॉस, अब यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड होगा एचपी तीन लाख और कैरी फॉरवर्ड होगा बिजनेस, इकट्ठा पाँच लाख नहीं लिख सकते क्योंकि जब अगले साल जाएगा कैरी फॉरवर्ड, अगर मैंने यहाँ पाँच इकट्ठा लिख दिया तो अगले साल तो हम कंफ्यूज हो जाएँगे भाई एचपी में से माइनस करें या फिर, क्योंकि अगले साल जो तीन लाख है ये ढूंढेगा एचपी को सेट ऑफ होने के लिए, और ये दो लाख किसको ढूंढेगा, बिजनेस को। अब इसका कुछ बच्चे ऐसे भी आंसर सोच सकते हैं, सर हम ऐसे कर दें कि ये वाले से पहले इसको सेट ऑफ कर देते हैं एचपी को बिजनेस से, करंट ईयर में तो अलाउड है ना, तो करंट ईयर में अलाउड तो भैया, लेकिन सेम हेड से पहले इंट्रा, फिर जाओगे
Previous previous
नहीं। अब इसके अंदर देखो मैंने क्या रूल देखो क्या ब्रेक हुआ, पहले मैंने कौन सा हेड सेट ऑफ किया, ये लॉस कौन सा है बिजनेस, ये भी क्या है इंट्रा हेड है या इंटर हेड है,
intra.
इंट्रा सेम हेड है ना। और यहाँ पे भी क्या कर रहे हैं हम, तो यानी कहीं भी जितने भी एग्जाम्पल लिया कहीं पे मैंने पहले इंटर हेड किया क्या नहीं किया। तो यानी अगर आप इसका आंसर बोलते हो ना सर हम ऐसा करते हैं, मैं बता ही देता हूं आपके मन में कुछ बच्चों के चल सकता है, आप बोल देते हो ना सर हम अगर ऐसा कर लें, कैसा कि हम ऐसा करते हैं एचपी एक लाख और पहले बिजनेस कर लेते हैं, मैं रफली कर रहा हूं, दो लाख का लॉस, एक लाख का लॉस बच गया बिजनेस का, और सर एचपी का लॉस बच गया कितने का, चार लाख। तो बिजनेस लॉस एक लाख कैरी फॉरवर्ड और एचपी चार, पांच ही तो जा रहे हैं, क्या समस्या है सर? समस्या है आपने रूल को ब्रेक कर दिया, यानी पहले क्या होना चाहिए और फिर क्या होना चाहिए, चाहे लॉस हो चाहे, ठीक है ना। यहां तक समझ में आई बात आपको? यानी वंस लॉस कैरी फॉरवर्ड जो मैंने लाइन लिखा है, अरे बहुत छोटा हो गया ये तो, एक घंटे का पता ही नहीं लगता कब चले जाते। देखिए क्या लिखा था, intra head inter head balance carry forward, current year. Current year मतलब समझ में आया, जिस साल प्रॉफिट वगैरह कमाया उस साल में तो आप किसी से भी सेट ऑफ कर लो, इंट्रा फिर उसमें इंटर जा सकते हो, लेकिन करंट ईयर में, लेकिन अगर लॉस कैरी फॉरवर्ड है तो वो अदर हेड से सेट ऑफ नहीं होगा। मैं इतने सारे एग्जाम्पल में यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं आपको, ठीक है। चलिए और भी एग्जाम्पल देखें।
सर एचपी लॉस, मैं वहां से 2023 से 2024 पे आ रहा हूं, ठीक है, पीछे 23 में थे ना, 23 से 24 में आ जाएंगे, ठीक है, यही चलेगा तो आप सीक्वेंस कर पाओगे, रजिस्टर में भी ऐसे लिख लेना। 2024 बिजनेस प्रॉफिट, बिजनेस प्रॉफिट 3 लाख, एचपी लॉस 1,50,000, एचपी प्रॉफिट, एचपी प्रॉफिट 2 लाख, ठीक है। पहला बिजनेस प्रॉफिट ये चल रहा है। चलिए इसका आंसर देखिए, हालांकि इतना कॉम्प्लिकेटेड आता नहीं है, मैं तो लिखते जा रहा हूं आपको बस कॉन्सेप्ट। अब बताइए क्या होगा। सबसे पहले हमारा क्या है, पहले बिजनेस को ले लेते हैं, ठीक है। बिजनेस का प्रॉफिट कितना है, 3 लाख। देखिए पहले हम इंट्रा, इंट्रा में हमारे पास पहले क्या बिजनेस के अंदर हमारा कोई लॉस था क्या, 2 लाख का। चलिए पहले इसको set off करते हैं, लेस कैरी फॉरवर्ड लॉस, यानी यहां बचा हमारा 1 लाख। अब सर एचपी प्रॉफिट, एचपी प्रॉफिट कितने का है, और एचपी से लॉस भी है, लेकिन समझदारी क्या है, अगर आपका इंट्रा हेड ही कर रहे हो तो इंट्रा हेड में पहले पुराने वाला कर लो, क्योंकि उसकी लाइफ है। लाइफ क्यों है, क्योंकि करंट ईयर वाला तो कहीं से भी हम मूव कर देंगे, लेकिन पिछले वाला फिर सेम हेड से ही होता है, तो एक थोड़ा सा दिक्कत है। तो मैं सबसे पहले करूंगा कैरी फॉरवर्ड लॉस 3 लाख। अब बचा कितने का, 1 लाख का क्या है ये, तो यानी ये 1 लाख रुपए इससे set off कर दें क्या। अभी एक और लॉस है हमारे पास, एक और प्रॉफिट, प्रॉफिट है लॉस, एक और लॉस पड़ा है क्या, ये 1 लाख रुपए इससे set off कर देंगे, क्योंकि ये वाला लॉस कौन सा है, कैरी फॉरवर्ड। कुछ बच्चे ऐसे ना सोचे कि भाई एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा ये वही वाला लॉस है, रूल यही कहता है, इसी से हिसाब से चलना है लॉ के हिसाब से। मैं तो एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं। तो ये वाला लॉस कौन सा है, पिछला बचा हुआ 1 लाख, ठीक है सर।
यानी सर अब यहाँ बिजनेस से कितना प्रॉफिट पड़ा हुआ है, यहाँ से तो लॉस हो गया, तो एचपी से सेटअप करने के लिए नहीं है। एचपी से एक और लॉस है हमारे पास, करंट ईयर वाला। एग्जैक्टली एचपी से हमारा जो है लॉस कौन सा, करंट ईयर। करंट ईयर में तो कहीं मर्जी जंप मारू मर्जी। तो क्या ये डेढ़ लाख रुपए मैं यहाँ से सेट ऑफ कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं। डेढ़ में से सिर्फ कितना सेट ऑफ कर देंगे, तो ये हो गया जीरो और ये हो गया लॉस। अब हमारा होगा एचपी लॉस कैरी फॉरवर्ड, 2024 वाला कैरी फॉरवर्ड पचास हजार, और एचपी लॉस अलग अलग लिखना होगा, ऐसा नहीं जोड़ देना। 2023 वाला पिछले साल का, 23 वाला आ रहा है ना पीछे से, पीछे से एक दो लाख रुपए था, कितना था, तीन था, यहाँ पे दो एडजस्ट कर पाए तो एक और बच गया इससे, तो ये पिछला 23 वाला कितना, एक लाख। समझ में आई बात आपको या घूम गए? आराम से मन ठंडा करके एक बार शांति से देखिए। कुछ बच्चों को हो सकता है बाद में नोटिंग करने में कंफ्यूजन हो, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मिटाई देता हूँ और इसको यहाँ ले जाते हैं, ठीक है। अब नोटिंग करने में ठीक रहेगा आपको। ये क्या था, 2.5 लाख, मैं खुद भूल गया। एचपी से प्रॉफिट है नहीं, ये था हमारा तीन साढ़े तीन, एक लाख बिजनेस लॉस, ढाई लाख पचास हजार बचा, पचास से सेटअप करा, ढाई लाख रुपए पे हमें टैक्स देना। इस सारे एग्जाम्पल को ना एक बार ध्यान से आपको नोट करना पड़ेगा रजिस्टर पे। उसके बाद आपको कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, आप आंसर बिल्कुल भी नोट मत करिएगा, सिर्फ क्या नोट करेंगे आप, क्वेश्चन। क्वेश्चन नोट करके खुद सॉल्व करिएगा और फिर मैच करिएगा, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, हाँ इसका मतलब यही है। तो मैंने देखो 2000 कब से स्टार्ट किया, 20 से, और इसको माइनस प्लस माइनस ऐसे ही बिजनेस चलता रहता है 2000। लेकिन इसके भी कुछ एक्सेप्शन है।
बिजनेस कभी बिजनेस से सेट ऑफ, ऐसा भी टाइम आएगा जब बिजनेस बिजनेस से सेट ऑफ नहीं आएगा। तो मेजरली इसके अंदर एग्जामिनर एक्सेप्शन ही पूछता है कि क्या क्या एक्सेप्शन है। कि जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूं, आज नहीं करेंगे, आज हम इतना ही करेंगे। तो एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो स्पेसिफाइड बिजनेस को तीन कैटेगरी में बांट दिया गया है, चार कैटेगरी में बेसिकली। एक नॉर्मल बिजनेस, जैसे मैं काम कर रहा हूं, जैसे आप मार्केट में दुकानदार देखते हो, नॉर्मल बिजनेस। एक है specified business. Sir specified business कौन सी है? वो बिजनेस जिसका एक स्पेशल काम होता है। अब स्पेशल काम की बात करूं तो हॉस्पिटल, स्कूल, चैरिटी, ये स्पेशल है जो 35 एडी सेक्शन के अंदर आते हैं। 35 एडी income tax पे कभी देखोगे ना, जब पीजीपीबी में देखेंगे तो वहां लिस्ट है इनकी। तो जिनका बिजनेस का बिल्कुल अलग ही होता है, क्योंकि हॉस्पिटल वगैरह जो होते हैं ये बोलते हैं हम जितने भी हॉस्पिटल है सब बोलते हैं ट्रस्टी चला रहा है, उसका मालिक नहीं मिलेगा आपको, स्कूल भी ट्रस्टी। तो ये बिजनेस के लॉस को सेट ऑफ करने के लिए इसी टाइप का बिजनेस चाहिए, वो दूसरे परचून की दुकान से सेट ऑफ नहीं होगा। अगर मान लो एक परचून की दुकान है या फैक्ट्री है उससे सेट ऑफ, तो दो टाइप के बिजनेस हो गए। तीसरा बिजनेस आ जाता है स्पेकुलेटिव बिजनेस, सट्टा बाजारी। आप डेली पैसा लगाते हो आईपीएल में तो that is part of business. Dream eleven खेल रहे हो, बिजनेस है, ठीक है। तो ये सारा क्या है, सट्टा बाजारी। बेसिकली ये इसके अंदर नहीं, मैंने एग्जांपल लिया यहाँ पे स्पेकुलेटिव बिजनेस में रखा हुआ है शेयर बाजार को, और बेसिकली शेयर बाजार के अंदर भी आपका कोमोडिटी वाला पार्ट। कोमोडिटी वाला पार्ट क्या होता है, जिसके अंदर आप without physical movement of goods आप बढ़ा देते हो। जब हम पढ़ेंगे तो मैं डिटेल में बताऊंगा क्या होता है। तो बोला गया कमोडिटी वाला जो होगा ना स्पेकुलेटिव बिजनेस, उसको भी ना तो स्कूल वाले से सेट ऑफ करोगे ना तो परचून की दुकान से करोगे, वो उसी टाइप के बिजनेस से होगा। चौथा हॉर्स रेस, आपने देखा होगा, अब तो नहीं लगाते, पहले के मूवियों के अंदर ये एक रहता था कि भाई घोड़े के ऊपर चेतक वही जीतेगा, पैसे लगाओ, तो वो भी क्या था, बिजनेस था एक। तो वो भी एक स्पेशल कैटेगरी का बिजनेस है, तो उसके अंदर भी सेटअप। इसमें आप देखोगे कुछ बच्चे बोलते हैं सर कैमल रेस भी आ सकता है, नहीं, वहां पे हॉर्स रेस स्पेसिफाइड क्या है। कुछ बच्चे बोलते हैं कि एक वो भी होता है, वहां पे भी सट्टा लगता है, जो मुर्गा मुर्गी को, शायद मुर्गे की भी लड़ाई करवाते हैं गांव वगैरह में, मैंने देखा। हाँ, तो वो वो तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफाइड किया गया हॉर्स। चार तरीके का बिजनेस, तो नॉर्मल बिजनेस आपस में होता है, बाकी तीन तरीके का बिजनेस यूनिक है इसलिए अलग होता है। सेम बोला गया भाई सैलरी और बिजनेस से कभी सेट ऑफ नहीं हो सकता सर। क्यों नहीं हो सकता, सबकी कहानी करेंगे। अभी मैं आधी अधूरी बताऊं तो आपको और लगेगा आपको कुछ पता ही नहीं, तो इससे अच्छा कि मैं यहीं पे स्टॉप कर दूं, आप चैप्टर ना समझे, एक क्लास और लगेगा मुझे इस चैप्टर को पूरे को खत्म करने में। आज थोड़ी सी मैंने छोटी क्लास ली है तो इस वजह से। बताइए कोई दिक्कत, क्लियर है यहां तक?